हेलो एवरीवन, व्रत का दिन हो या वैसे ही कुछ मीठा खाने का मन हो तो आप ये लौकी का रेसिपी बना सकते हैं जो कि बहुत ही यमी है और इतना आसान है बनाना कि आप झटपट 10 मिनट के अंदर इसे बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और यहाँ पर मैंने लिए हैं दो घिया या लौकी। तो इसको पहले हम छील लेंगे और छीलने के लिए आप जैसे छीलने वाला होता है ना, उसका यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, अभी जन्माष्टमी मतलब आ ही गई है, तो ऐसे में अगर आप व्रत रखते हैं तो ये लौकी का जो रेसिपी है, लौकी का जो हलवा है, वो मतलब आप खा सकते हैं व्रत के दिन, या आप चाहें तो भगवान को Bhog भी लगा सकते हैं। तो इसीलिए मैंने आज सोचा कि मैं लौकी का एक ऐसा रेसिपी बना सकती हूँ जो कि हर वर्ग के लोग इसे बना सकते हैं। चाहे जिनके पास अगर खोया मावा लेने के लिए कुछ चीज़ें नहीं भी हो तो भी आप लौकी सिंपल सी सस्ती सी चीज़ आती है, आप भगवान को चढ़ाएं या खुद बना करके खाएं, दोनों ही चीज़ें इससे हो सकती है। तो चलिए इसको पहले धो के आते हैं। तो मैंने यहाँ पे उसको धो लिया और अब मैं बारीक वाला जो होता है ना कद्दूकस करने वाला, उससे मैं इसे कद्दूकस करूँगी। तो मैंने बताया ना कि ना तो इसको काटने का झंझट है ना मतलब किसी कुछ और करने का झंझट है, बस आप इसे कद्दूकस कर लीजिए और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, पाँच मिनट के अंदर ये दो दोनों ही घिया कद्दूकस हो ही जाएगा और कुछ इस तरीके का दिखेगा। चलिए यहाँ पर मैं कढ़ाई चढ़ा देती हूँ और कढ़ाई चढ़ाने के बाद इसके अंदर मैं डाल देती हूँ घी, क्योंकि मैं हलवा बना रही हूँ तो मैं पहले ही घी डाल रही हूँ और थोड़ा सा घी अभी डाल रही हूँ, थोड़ा सा बाद में भी डाल सकती हूँ। तो यहाँ पर घी जैसे ही गर्म हो जाएगा उसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे जो लौकी को हमने कद्दूकस करके तैयार किया है वो। और यहाँ पर इसको डालने के बाद इसको आपको चलाते रहना है, क्योंकि इसके अंदर थोड़ा सा पानी आ जाता है और आप तेज़ आंच पे भी इसे बना सकते हैं। कम आंच पे बनाएंगे तो ये मतलब बहुत ज़्यादा इसके अंदर पानी आ जाता है, तो इस वजह से आप थोड़ा फ्लेम को हाई करके ही रखें तो थोड़ी जल्दी भी हो जाएगा और इसका पानी भी जल्दी सूख जाएगा। तो इसको धीरे धीरे करके आपको सुखाना है और देख सकते हैं इसका कलर जो है थोड़ा सा लाइट ग्रीन हो गया है, क्योंकि ये थोड़ा सा पक चुका है। और इसको पकने के लिए ना आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है, थोड़ा थोड़ा पानी आप इसका सुखाते रहें फ्लेम को हाई करके। लेकिन हाँ ये है कि इसके पास ही आप रुकें, ज़्यादा इधर उधर ना जाएं, नहीं तो कई बार ना इसके जलने का डर होता है। तो मेरा थोड़ा सा ऐसे है कि स्टील का बर्तन है ना, तो हल्का सा बीच में वो हो जाता है, लेकिन वैसे ये जला नहीं है।
अब इसके अंदर हम डाल देते हैं दूध। तो मैं यहाँ पर एक कप दूध भर के डाल रही हूँ। दो घिया थे मतलब आधा किलो के करीब मेरा घिया था तो उसमें एक कप दूध डाला है। अगर आपको बहुत ही मलाईदार चाहिए ना तो फिर इस दूध की क्वांटिटी आप थोड़ी ज़्यादा कर दीजिए। और अगर नहीं तो फिर आप एक कप दूध डाल करके इसको पका सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है कि इस दूध को धीरे धीरे करके सुखाना है। और दूध, क्योंकि लौकी में भी पानी होता है और दूध भी पानी ही है एक तरह से तो उसको सूखने में थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं चार से पाँच मिनट में ये बनके तैयार हो जाएगा और बिल्कुल ही दूध जो है ना गाढ़ा हो जाएगा। तो अब दूध गाढ़ा हो गया है, अब इसके अंदर हम चीनी डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैं आधा कप चीनी डाल रही हूँ और उसके बाद थोड़ी सी खुशबू के लिए मैं इलायची डाल रही हूँ। और इलायची डालने के बाद इसको हम फिर से चलाएँगे क्योंकि चीनी को पिघलना है और चीनी जैसे ही पिघलेगा तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, ये फिर से सूख भी जाएगा। ज़्यादा समय नहीं लगता है, थोड़ी देर में ये सूख जाएगा और बस इसको चलाते रहें जिससे कि कढ़ाई के अंदर लगे नहीं और बराबर से चारों तरफ़ से जिसकी मलाई है वो भी साइड कर कर के इसमें डालते रहें। तो इसको थोड़ी सी और मलाईदार बनाने के लिए मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर डाला है, जो कि तीन चम्मच मैंने डाला और उसके बाद इसको मैंने चलाया और चलाने के बाद जैसे ही हल्का सा सूखने लगा तो मैंने इसे बंद कर दिया। तो क्या होता है ना कि हलवा को थोड़ा सा मतलब कम ही चलाते, कभी पकाते हैं। अगर आपको इसकी बर्फ़ी बनानी है तो ये जो लेवल दिख रहा है आपको, इससे थोड़ा सा एक स्टेप आप आगे जाएँगे। लेकिन अगर आपको हलवा खाना है तो आप इस तरीके से बनाएँ, आँच को बंद कर दें। अब ये हो चुका है, इसे मैं ठंडा करूँगी और ठंडा करने के बाद इसे सर्व करूँगी। तो क्योंकि मैं व्रत के लिए बना रही हूँ तो मैं इसे आ, कल ही खाऊँगी तो इसके लिए इसको मैं कटोरी में रख के भगवान को चढ़ाने के बाद तो यहाँ पर इसे रख करके और इसके ऊपर से आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स वगैरह से सजा सकते हैं या फिर आप चाहें तो पहले भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं अब सबसे लास्ट में ही डालूँगी क्योंकि जो ये लौकी का जो हलवा होता है ना वो थोड़ा सा बाद में ही आप डालेंगे तो अच्छा लगेगा। और क्योंकि हलवा है तो मैंने ऊपर से दो चम्मच और घी डाल दी है, बहुत छोटी सी चम्मच है। उसके बाद मैंने भगवान कृष्ण को मावा, क्या कहते हैं, मेवा बहुत पसंद है तो मैं यहाँ पे मेवा रख रही हूँ मतलब किशमिश डाल रही हूँ सजा, सजाने के लिए। और थोड़ा सा मैंने नारियल के जो टुकड़े होते हैं वो डाला है। बस इतने से ही ये जो lauki halwa है ना वो इतना यम्मी बन गया है, टेस्टी बन गया है। भगवान मिलते हैं।